नमस्कार, आपका हमारे यूट्यूब चैनल में आप स्वागत है। बता दो कि चर्चा में रहा MSP, ठीक है, जो आ, किसानों से जुड़ा जुड़ा हुआ ये MSP है, ठीक है। इसके बारे में हम लोग इस वीडियो के माध्यम से जानने जा रहे हैं। उससे पहले बता दूँ कि अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon को प्रेस करना ना भूलें, ताकि आने वाले जितने भी आगामी सरकारी परीक्षाएँ हैं उसकी जानकारी आपको मिल सके, ठीक है। तो चलिए जानते हैं कि क्या है MSP, ठीक है। तो अगर हम MSP का बात करें तो MSP यानी इसको, इसका फुल फॉर्म होता है MINIMUM SUPPORT PRICE, ठीक है। MINIMUM SUPPORT PRICE यानी किसानों को घाटा ना हो उसके लिए ये सपोर्ट दिया जाता है सरकार के द्वारा किसानों को उनके फसल पर, ताकि उन्हें घाटा ना हो। तो ये क्या है, ये एक तरह की गारंटी, गारंटीड कीमत होती है, मतलब उसमें सरकार गारंटी देती है जो किसान को उनकी फसल पर मिलती है। अगर बाज़ार में उस फसल की कीमत कम भी होगी तो भी उस फसल की जितनी MSP यानी MINIMUM SUPPORT PRICE है, वही कीमत किसान को मिलेगी, ठीक है। तो ये कीमत कौन देगा, अगर किसान घाटा में जाएगा तो वो कित-, वो कीमत जो है सरकार देगी, ताकि किसानों को घाटा ना हो। और इसमें क्या है, विस्तृत में हम MSP के बारे में इसमें जानेंगे, ठीक है, इस वीडियो में। इसके अलावा MSP यानी MINIMUM SUPPORT PRICE या फिर न्यूनतम समर्थन मूल्य इसे हिंदी से कहा जाता है, ठीक है। यह किसान की इच्छा पर निर्भर है कि वह फसल को सरकार को बेचे, MSP पर बेचे, ठीक है, या फिर व्यापारी को आपसी सहमति से तय कीमत पर, ठीक है। कौन तय करता है MSP? फसलों को न्यूनतम मूल्य CACB या कृषि लागत एवं मूल्य आयोग तय करता है। कौन तय करता है? ठीक है, कृषि लागत एवं मूल्य आयोग तय करता है। और देखिए यहाँ पे M S, MSP के बारे में क्या कहा जा रहा है। MSP यानी MINIMUM SUPPORT PRICE का अर्थ होता है न्यूनतम समर्थन मूल्य। यह सबसे कम कीमत है जिस पर FCI यानी भारतीय खाद्य निगम जैसे सरकारी एजेंसियां किसानों से फसलें खरीदती है, ठीक है। APMC क्या होता है? तो APMC मतलब होता है एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस मार्केट कमेटी, कृषि उपज बाजार समिति है, ठीक है। ये भी एग्जाम में पूछा जा सकता है कि MSP का फुल फॉर्म क्या होता है और APMC का फुल फॉर्म। तो APMC का फुल फॉर्म होता है एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस मार्केट कमेटी। और देख लेते हैं MSP में और क्या चीज़ है।
तो अभी हमने MSP के बारे में चर्चा किया, ठीक है, और ये MSP यानी न्यूनतम समर्थन मूल्य जो होता होता है वो भारत सरकार तय करती है। उदाहरण के लिए यदि धान का न्यूनतम समर्थन मूल्य दो हज़ार रुपये प्रति क्विंटल निर्धारित किया गया है तो कोई व्यापारी किसी किसान से बाईस सौ रुपये प्रति क्विंटल की दर से धान खरीद सकता है, किंतु इतना रुपये प्रति क्विंटल की दर से नहीं खरीद सकता। ये कहना है MSP का, ठीक है। आगे है इसमें MSP के बारे में कि न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी MSP यानी MINIMUM SUPPORT PRICE या MSP किसानों की फसल की सरकार द्वारा तय कीमत होती है। ये जो कीमत है वो सरकार फिक्स करती है। राशन सिस्टम के तहत ज़रूरतमंद लोगों को अनाज मुहैया कराने के लिए इस MSP पर सरकार किसानों से उनकी फसल खरीदती है। अब यहाँ पे समझिए, जो राशन कार्ड बनता है गरीबों के लिए, तो वो राशन आता कहाँ से है? वो राशन जो है किसानों से वो फसल खरीदती है MINIMUM SUPPORT PRICE यानी न्यूनतम समर्थन मूल्य दे करके, ताकि उनको घाटा ना लगे, और वो फिर सरकार जो है गरीबों को राशन कार्ड के माध्यम से बेचती है मात्र एक रुपये प्रति किलो। अगर आपका राशन कार्ड होगा तो ये आपको मालूम होगा। फिर आगे लिखा है, बाज़ार में उस फसल के रेट भले ही कितने ही कम क्यों ना हो, सरकार उसे तय MSP पर ही खरीदेगी। यानी अगर मान लेते हैं किसी चावल का बाज़ार में रेट है बीस रुपये किलो, ठीक है, लेकिन MSP का प्राइस है पच्चीस रुपये किलो, तो सरकार जो है उस उस चावल को पच्चीस रुपये किलो ही खरीदेगी ताकि किसान को घाटा ना हो, और वो फिर राशन कार्ड धारी को जो है फ्री में वो राशन मुहैया कराएगी। ये है सरकार का काम। अगला जो है हमारा किसानों से जुड़ा हुआ एक है एपीएमसी, जो मैंने अभी बताया था, agricultural product produce market committee यानी कृषि उपज बाजार समिति है। इसकी स्थापना प्रत्येक राज्य की राज्य सरकार द्वारा किसानों को उनकी कृषि उपज बेचने के लिए एक मंच प्रदान करने के लिए की गई थी। तो पूछ सकता है कि एपीएमसी का फुल फॉर्म क्या है और ये क्यों इसकी स्थापना की गई थी। तो इसकी स्थापना प्रत्येक राज्य में किया गया है, ठीक है। प्रत्येक राज्य की राज्य सरकार द्वारा किसानों को उसकी कृषि उपज, मतलब वो जो भी उपजाते हैं उसको बेचने के लिए एक मंच प्रदान करती है और वो वहाँ जाकर बेच सकती है, ठीक है, वो कमेटी को। देश भर के किसान कृषि बिलों के खिलाफ प्रदर्शन कर रहे हैं। तो अभी तो फ़िलहाल हाल फिलहाल में एक न्यूज़ आया कि MSP जो कृषि ती, तीन जो कृषि कानून थे जिसे किसान काले कानून कहते थे, उसे मोदी सरकार ने फिर वापस लेने का फैसला लिया है। आगे क्या लिखा है, साथ ही लागू कानूनों को वापस करने की मांग कर रहे हैं।
अगर हम MSP को यानी न्यूनतम समर्थन मूल्य को और अच्छी तरह से समझना चाहिए तो हम इसे भी जान सकते हैं। देखिए लिखा हुआ है कि जब बाजार में कृषि उत्पादों का मूल्य गिर जाता है, यानी किसान बाजार में जाकर अगर उसको चाहिए पच्चीस रुपये किलो, लेकिन बाजार खरीदती है मात्र बीस रुपये किलो या पंद्रह रुपये किलो, तो उसको कहते हैं कि उत्पाद का मूल्य गिर गया, यानी उसका वैल्यू घट गया। तब सरकार किसानों से समर, न्यूनतम समर्थन मूल्य पर कृषि उत्पादों को क्रय करके उनके हितों की रक्षा करती है। यानी आप समझ लीजिए फिर से कि बाज़ार में अगर किसी चीज़ का मूल्य घट गया है, जिससे जिससे अगर किसान बाज़ार में जाकर बेचे तो उसे घाटा हो, तब वो क्या करेगी, वो सरकार के पास जाएगी और सरकार को बोलेगी कि सर आप न्यूनतम समर्थन मूल्य दे करके हमारा प्रोडक्ट खरीद लीजिए, ठीक है, ताकि हमें घाटा ना हो और हमें न्यूनतम समर्थन मूल्य मिल सके, ठीक है। इस प्रकार से काम करती है MSP. आगे क्या लिखा हुआ है कि न्यूनतम समर्थन मूल्य जो होता है, न्यूनतम समर्थन मूल्य की घोषणा सरकार द्वारा कृषि लागत एवं मूल्य आयोग की संस्तुति पर वर्ष में दो बार रबी और खरीफ के मौसम में की जाती है। तो वर्ष में कितना बार किया जाता है? वर्ष में दो बार। न्यूनतम समर्थन मूल्य की घोषणा सरकार द्वारा कृषि लागत एवं मूल्य आयोग की संस्तुति पर वर्ष में दो बार रबी और खरीफ के मौसम में की जाती है। आगे देखिए MSP के बारे में और क्या है, देश में कब शुरू हुआ MSP का प्रावधान, ये परीक्षा में आ सकता है कि कब शुरू हुआ था, तो यहाँ लिखा वर्ष 1965, ठीक है, वर्ष 1965 में हरित क्रांति के समय MSP की घोषणा की को घोषणा हुई थी, ठीक है, की घोषणा की गई थी। और फिर साल उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ में गेहूं की खरीद के समय इसकी शुरुआत की गई। तो सबसे पहले गेहूं की खरीद पर इसकी शुरुआत की गई। आयोग ने 2018-19 में खरीफ सीजन के दौरान मूल्य नीति रिपोर्ट में कानून बनाने का सुझाव दिया था, ठीक है। तो MSP के बारे में और भी जान सकते हैं कि न्यूनतम समर्थन मूल्य की घोषणा सरकार की ओर से कृषि लागत एवं मूल्य आयोग की सिफारिश पर दो साल में आ, पर साल में दो बार की दो बार रबी और खरीफ के मौसम में की जाती है, ठीक है। तो ये तो मैंने अभी बताया। केंद्र सरकार कृषि लागत एवं मूल्य आयोग यानी CACP की सिफारिश पर तेईस प्रकार के जिनसों के लिए MSP तय करती है, ठीक है। अभी ये बढ़ भी सकता है, ये घट भी, लेकिन जो दस फरवरी 2021 के रिपोर्ट के अनुसार तेईस प्रकार के जिनसों पर MSP तय करती है।
तो इस हिसाब से हम समझ ही चुके हैं कि प्रमुख बिंदु जो है वो न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी MSP वह दर है जिस पर सरकार किसानों से फसल खरीदती है और यह किसानों की उत्पादन लागत के आ, कम से कम डेढ़ गुना अधिक होती है, ठीक है। न्यूनतम समर्थन मूल्य किसी भी फसल के लिए वह न्यूनतम मूल्य है जिसे सरकार किसानों के लिए लाभकारी मानती है और इसलिए इसके माध्यम से किसानों का समर्थन करती है, ठीक है। आगे देखिए, लिखा हुआ है कृषक उपज व्यापार और वाणिज्य संवर्धन एवं सरलीकरण विधेयक 2020। इसमें सरकार कह रही है कि वह किसानों की उपज को बेचने के लिए विकल्प को बढ़ाना चाहती है, ठीक है। जो तीन कृषि कानून आए थे, किसान इस कानून के जरिए अब एपीएमसी मंडियों के बाहर भी अपनी उपज को ऊंचे दामों पर बेच पाएंगे, निजी खरीदारों से बेहतर दाम प्राप्त कर पाएंगे। तो ये मोदी सरकार ने जो तीनों कानून लाए थे इसके विरोध में अभी भी जो आ, किसानों का संगठन है वो जमी हुई है इसके, और इस विरोध को वह कालू काला कानून ठहरा रही है और वो फिर इस कानूनों को वापस लेने की मांग कर रही थी। लेकिन फिर कुछ दिन पहले मोदी जी ने जो है भाषण देते हुए कहा कि इन कानूनों को फिर दोबारा वापस लिया जाएगा, ठीक है। और अगर देखें इसमें MSP के बारे में तो लिखिए प्रमुख कृषि उत्पादों के लिए MSP को सरकार की सिफारिशों के आधार पर प्रत्येक वर्ष के अंत तक निर्धारित किया जाता है। अब तक सीएसपी 25 वस्तुओं के MSP की सिफारिश करता है, जिसमें सात अनाज जैसे कि धान, गेहूं, मक्का, शरबत, मोती बाजरा, जौ और रागी शामिल हैं। इसमें आपका एक क्वेश्चन बन सकता है कि राष्ट्रीय किसान आयोग का गठन कब हुआ था? तो 18 नवंबर 2004 को हुआ था। तो तीन नए कानून, कृषि कानून जो लाए गए थे उन्हें किसानों ने वापस करने की मांग रखी, जिसके बाद मोदी सरकार ने जो है उस मांग को फिर वापस लेने का निर्णय लिया। और उसमें स्वामीनाथन रिपोर्ट एक है, आयोग है, जिसके बारे में हम लोग जानते हैं कि क्या इसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। तो देखिए, किसान स्वामीनाथन आयोग में न्यूनतम समर्थन मूल्य निर्धारण करने के तरीके तरीके को लागू करने पर जोर देते हैं। भारत में न्यूनतम समर्थन मूल्य का निर्धारण कृषि लागत एवं मूल्य आयोग की अनुशंसा के आधार पर किया जाता है। और कृषि मूल्य आयोग की स्थापना 1965 में हुई थी, ठीक है। 1985 में लागत निर्धारण भी इस आयोग का हिस्सा बना था।
तो कृषि कानून तो वापस लेने का निर्णय लिया जा चुका है, लेकिन सरकार का क्या कहना था इस पर, ठीक है, मोदी सरकार का, वो देख सकते हैं। कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर का कहना है, कहना था कि MSP बंद नहीं होने वाली है, सरकार MSP पर फसल खरीदती रहेगी। किसानों को भ्रमित किया जा रहा है कि MSP खत्म हो रहा है या मंडियां बंद हो जाएगी, ऐसा नहीं था, ये सरकार का कहना था। इसके अलावा जानने वाली बात यह है कि मुख्य रूप से किन फसलों पर MSP मिलता था, तो देखिए धान, गेहूं, जौ, ज्वार, बाजरा, मक्का, रागी, चना, अरहर, तुअर, मूंग, उड़द, मसूर, मूंगफली, सरसों, तिल, सोयाबीन, सूरजमुखी बीज, तिल, काला तिल, गेहूं, जौ, जूट, गन्ना, कोपरा, ये सब में जो है MSP मिलता है, ठीक है। तो इस वीडियो के अंत में और एक बार हम लोग MSP क्या है उसको रिवाइज कर लेते हैं, ठीक है। वह न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी गारंटेड मूल्य है जो किसानों को उनकी फसल पर मिलता है, भले ही बाजार में उस फसल की कीमतें कम हो, ठीक है। इसके पीछे तर्क यह है कि बाजार में फसलों की कीमतों में होने वाले उतार चढ़ाव का किसान पर असर ना पड़े, उन्हें न्यूनतम न्यूनतम कीमत मिलती रहे। इसी को MSP यानी न्यूनतम समर्थन मूल्य यानी MINIMUM SUPPORT PRICE कहा जाता है, जो सरकार देती है, ठीक है। तो कैसा लगा वीडियो, वीडियो को आप शेयर कर सकते हैं, साथ ही वीडियो को लाइक करें और अगर हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके bell icon को प्रेस करना ना भूलें, ताकि आने वाले जितने भी आगामी सरकारी परीक्षाएं हैं उनके नोटिफिकेशन है वो आपको मिल सके। यहाँ पे वीडियो को समाप्त किया जाता है, तब तक के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।